Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे The Rowlatt Act के बारे में। Rowlatt Act क्या है, इस चीज को अच्छे से यहां पे समझना। क्यों? क्योंकि Rowlatt Act जरूर लिखा है, लेकिन यहां पे आपको मल्टीपल टॉपिक्स एक साथ देखने को मिल जाएंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको सत्याग्रह का आइडिया समझा दिया था और उससे भी पहले हमने क्या कर लिया था, देख लिया था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है ना, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कहीं ना कहीं क्या है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इंडिया में नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रेंथन करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब उसी कंटिन्यूएशन में चीजों को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, कहानी जोड़ के रखना, उसी कंटिन्यूएशन में आगे बढ़ाते हैं। तो Rowlatt Act जो ये कहानी बड़ी है, और क्यों? क्योंकि इसमें आप Rowlatt Act के बारे में पढ़ोगे, Rowlatt Act से एसोसिएटेड है रॉलेट सत्याग्रह, उसके बारे में पढ़ोगे, सत-, रॉलेट सत्याग्रह और साथ ही साथ खिलाफत इशू जो है, ठीक है, इन दोनों को क्लब करके देखना। क्यों? क्योंकि रॉलेट सत्याग्रह के चलते ही, जैसे अगर आप देखोगे, मतलब ये सारे इवेंट्स आपस में जुड़े हुए हैं। जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है, ठीक है, अब जलियांवाला बाग इंसिडेंट का दुख था, गुस्सा था, ठीक है, खिलाफत मूवमेंट की लहर थी, और इन सारी चीजों को मिला के ही नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आगे स्टार्ट होगा। अब अभी मैंने आपको बड़े-बड़े नाम बता दिए, अगर आप कंफ्यूज हो कि कैसे होगा तो सारी चीजों पर क्लैरिटी मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि अब हम सिस्टमैटिकली सारे टॉपिक्स को जोड़ते चलेंगे यहाँ पे, ठीक है, सिस्टमैटिकली सारे टॉपिक्स को जोड़ते चलेंगे, बेफिक्र रहो, कहानी सुनो और उससे पहले काम करो। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, तो आपको नोट्स मिल जाएंगे जब चैप्टर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में, ठीक है। हम वन टू वन जुड़े रहेंगे तो मैं जो भी मैसेज रहेगा आप तक पहुंचा दूंगा, ठीक। वो एक इंपॉर्टेंट चीज हो गई। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि Unacademy ऐप डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहां पर आपको एक्साइटिंग, अ, सरप्राइजेस, एक्साइटिंग फीचर्स, ये सारी चीजें मिल जाएंगी, जैसे स्पेशल क्लास वगैरह होती है, ठीक है, बहुत सारे क्विज होते हैं, एग्जाम्स होते हैं, साथ ही साथ क्या है, लीडर बोर्ड पे आप अपनी पोजीशन देख सकते हो कि आप कहां स्टैंड करते हो। तो ये सारे एक्साइटिंग फीचर्स आपको Unacademy ऐप पर मिल जाएंगे। आपको करना क्या होगा, एक सिंपल सा पासकोड इस्तेमाल करना होगा इन सारे फीचर्स को एक्सप्लोर करने के लिए, DIGRAJ, ठीक। चलिए अब देखिए, तो व्हाट वाज Rowlatt Act, सबसे पहला सवाल ये उठता है कि Rowlatt Act के बारे में हमें पढ़ना है, तो Rowlatt Act था क्या? अब देखिए, महात्मा गांधी आए देश में, महात्मा गांधी ने नए तरीके से स्ट्रगल करना स्टार्ट किया, प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया। प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट जैसा लगता नहीं था, लोग बैठे हैं आराम से, ठीक है। मतलब सत्याग्रह का आइडिया क्या था? सत्याग्रह का आइडिया ये था ना, you are required to appeal to the conscience of the oppressor. Champaran में, खेदा में, अहमदाबाद में उन्होंने कहीं हथियार नहीं उठाए, उन्होंने कहीं प्रोटेस्ट नहीं किया, ठीक है। शांति से बस ब्रिटिशर्स के सामने बैठ जाते हैं कि भैया तुम गलत हो। ब्रिटिशर्स भी सोचते कि यार इनको क्या करें, इनको अब मान लो हो हल्ला कर रहे होते, अ, दंगा फसाद हो रहा होता तो पकड़ के जेल में डाल देते। ये तो शांति से काम कर रहे हैं ना, शांति से काम कर रहे हैं तो शांति से जब कोई काम करेगा तो आप उसे क्या, क्या कर सकते हो बताओ, ठीक है। तो वही यहाँ पे समस्या थी। तो ब्रिटिशर्स सोच रहे थे कि कैसे हम ये जो सत्याग्रही हैं इनको काबू में रखें, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स ने भी क्या है, पंजा कसने का प्रयास किया। ब्रिटिशर्स ने पंजा कसने का प्रयास कैसे किया, तो उन्होंने एक लॉ पास किया, फाइन। तो अब ब्लैक लॉ, महात्मा गांधी से ब्लैक लॉ कहते थे, क्यों? क्योंकि एक ऐसा कानून था जो किसी को भी पकड़ के जेल में डाल दे रहा था। चलो जेल में डाल दिया आपने, मान लिया, लेकिन अब आज क्या स्थिति है, अगर आज आपको पुलिस अरेस्ट करती है तो 24 घंटे के अंदर अंदर वो आपको कोर्ट में पेश करे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके फंडामेंटल राइट्स हैं।
कि बिना किसी कारण का वो पकड़ा नहीं जा सकता। अगर पकड़ा भी तो 24 घंटे के अंदर क्या है, पुलिस के सामने आपको पेश किया जाए, कोर्ट में आपको पेश किया जाए। लेकिन ये जो लॉ पास किया था तो अरेस्ट कर लेंगे किसी को भी mere on the basis of, मतलब सस्पेक्शन, ठीक है, कि किसी के ऊपर डाउट जा रहा है इसको अरेस्ट कर लो। और फिर कब तक, 2 साल तक बिना किसी ट्रायल के, मतलब कोई मुकदमा नहीं चलेगा, कोर्ट में नहीं ले जाया जाएगा, उसको जेल में रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि बस अरेस्ट कर लिया है। तो इस तरह के काले कानून को अपोज करेंगे महात्मा गांधी। लेकिन ये काला कानून था क्या वो तो समझो, ठीक है। तो it was a black law passed. काला कानून मतलब ऐसा तो नहीं काले कलर में घूम रहा है वो, काला कानून मतलब क्या है कि which is unjust, which can not be justified on any ground, ठीक है। तो a black law passed through the imperial legislative council, ठीक है, it gave the government enormous power to repress political activities and allowed detention of political prisoners without trial for two, uh, trial of 2 years. समझ में आया? मतलब कि अब जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, मतलब जो ब्रिटिशर्स इंडिया में बैठे थे ना, मतलब इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या है कि ब्रिटिश इंडिया के टाइम पीरियड में जो लेजिस्लेटिव थी, जो लॉज बनाते थे, बना दिया उन्होंने एक ब्लैक लॉ। क्या बनाया लॉ में कि गवर्नमेंट जो है ना किसी को भी क्या कर सकती है, अरेस्ट कर सकती है पॉलिटिकल एक्टिविटीज को रिप्रेस करने के लिए, सप्रेस करने के लिए, ठीक है। और किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर, मतलब किसी को भी पॉलिटिकल प्रिजनर बनाया जा सकता है, ऐसा बोल सकते हैं कि यार ये पॉलिटिकल, अ, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर रहा है कंट्री में, तो उसको अरेस्ट करो। तो इस तरह से प्रिजन में डाल दिया जाएगा पॉलिटिकल प्रिजनर्स को, ठीक है। और प्रिजन जेल में डाल दिया वहां तक भी ठीक है, 2 साल तक कोई ट्रायल नहीं होगा, कोई मुकदमा नहीं चलेगा, और 2 साल बाद बोल देंगे कि अच्छा यार हमने तो गलती से अ,
अरेस्ट कर लिया था, जाओ छोड़ दिया तुम्हें। तो इस तरह का ये जो लॉ पास हुआ था, रॉलेट एक्ट लिख दोगे ना, ये आपको डेफिनेशन मिल गई है रॉलेट एक्ट क्या है अगर लिखने को आता है तो। तो ये रॉलेट एक्ट पास किया गया। अब महात्मा गांधी ने इस लॉ को अपोज करने के लिए, ठीक है, जैसे आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि महात्मा गांधी आ गए, उन्होंने इंडिया में सत्याग्रह के प्रिंसिपल को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया, चंपारण, खेदा, अहमदाबाद, ठीक है। अब क्या होता है, रॉलेट एक्ट जब 1919 में इस तरह से एक लॉ पास किया जाता है तो उसी लॉ को अपोज करने के लिए एक रॉलेट सत्याग्रह ऑर्गेनाइज किया जाता है, रॉलेट सत्याग्रह ऑर्गेनाइज किया जाता है। अब समझ आया? तो ये रॉलेट सत्याग्रह क्या है? मतलब वही है कि इस रॉलेट एक्ट को हम सत्याग्रह की मदद से क्या करेंगे, अपोज करेंगे। अगेन वही बात है, हम कोई तुम्हें उठा नहीं रहे, कोई तुम्हें, अ, मारपीट नहीं कर रहे, हम कोई तुम्हारे सामने प्रोटेस्ट नहीं कर रहे, हम पीसफुली क्या करेंगे, पीसफुली अपोज करेंगे इस रॉलेट एक्ट को, ठीक। तो Mahatma Gandhi wanted a non violent civil disobedience movement. अब एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पे, यहाँ पे भी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लिखा है, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर यही हो गया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। नहीं, जो मेन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आप पढ़ोगे वो आगे पढ़ोगे अभी, ठीक है। ये जो आप पढ़ रहे हो ये तो क्या है, रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में, अ, रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में एक पीसफुल सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करेंगे जिसमें लोग डिसओबे करेंगे। सिविल मतलब क्या है, जनता, डिसओबे मतलब डिसओबे, ठीक है, नहीं मान रहे। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा against such unjust law and decided to make a hartal against this on sixth of April 1919। Sixth of April 1919 में यह तय किया गया, ठीक है, कि हमें क्या करेंगे, हड़ताल ऑर्गेनाइज करेंगे। अगेन वही वाली बात है, कोई प्रोटेस्ट नहीं है, कोई मारपीट नहीं है, कोई वायलेंस नहीं है, सब कुछ नॉन वायलेंट होगा।
अब आपको मैं एक और टिप दे दे रहा हूं इस चैप्टर को समझने की। इस चैप्टर में इवेंट्स को समझना है ना, तो वायलेंस और नॉन वायलेंस को बहुत अच्छे से समझना होगा। क्यों? क्योंकि जब आप देख रहे हैं न्यू मोड ऑफ स्ट्रगल है, न्यू लीडर है, और जो न्यू लीडर है ना तो वो डिपेंडेंट थे बहुत ज्यादा नॉन वायलेंट वेज पे, ठीक है। तो नॉन वायलेंट तरीके से ही सारी चीजें करेंगे, और जहां वायलेंस इरप्ट होगा ना तो वहां पे ये मूवमेंट फेल हो रहे हैं, ठीक है। ये चीज आपको क्या है, ये अंडर करंट है चैप्टर का, क्योंकि आगे सारे मोमेंट्स में चीजें ऐसी समझ आएगी आपको, ठीक है। तो ये समझ में आया क्या है Rowlatt Act, रॉलेट सत्याग्रह क्या है, ठीक। ये जो ऊपर कहानी मैंने लिखी है, अभी आपको एक बार फिर से जब पूरा वीडियो एंड पे आ जाएगा ना तब मैं कनेक्ट करवा दूंगा, तो रिवाइज हो जाएगा आपका, ठीक है। ये हो गया। अब देखो आगे क्या होता है। तो रॉलेट सत्याग्रह, ठीक है, रॉलेट सत्याग्रह जब लोगों ने प्रोटेस्ट करना start, protest in the sense कि हड़ताल पे लोग आ गए, ठीक है, लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे। The British administration decided to calm down on nationalist. अब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन जो है तो उसने तो Rowlatt Act पास कर ही दिया था, तो वो तो किसी को भी क्या है, कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी को सप्रेस करने के लिए क्या कर सकते थे, लोगों को अरेस्ट कर सकते थे, ठीक है। तो Rowlatt Act पास हो गया है, उसके अगेंस्ट में लोग रॉलेट सत्याग्रह कर रहे हैं। ये पूरी क्या चल रही है, ये पूरी प्रोसेस चल रही है देश में। ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन सोच रही है कि यार ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को ये डर था कि कहीं हड़ताल वड़ताल में ऐसा ना हो कि लोग बंद ऐसा करते कि रेलवे लाइंस वगैरह, कम्युनिकेशन लाइन वगैरह ये भी सब बंद हो जाए, हड़ताल में तो सब छुट्टी, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, उसके चलते उन्होंने इस सत्याग्रह को कंट्रोल करने की कोशिश करी, ठीक है। कंट्रोल कैसे करने की कोशिश करी, समझ में आ रहा है ना। तो रॉलेट सत्याग्रह चल रहा था, ब्रिटिशर्स ने सोचा कि काम डाउन किया जाए चीजों को, ठीक है। तो उन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, they started arresting local leaders, ठीक है, जो अमृतसर वगैरह के लोकल लीडर्स थे उन्हें अरेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक। पंजाब वाले रीजन में रॉलेट सत्याग्रह थोड़ा मजबूत था। फिर क्या है, जैसे आप देखोगे और Mahatma Gandhi was barred from entering Delhi, Mahatma Gandhi को भी रोक दिया कि भैया आप दिल्ली नहीं जा सकते हो, ठीक है। ये हो गया मतलब प्रोटेस्ट को, और वो रहता है ना जैसे लीडर आ गए तो फिर प्रोटेस्ट में जान आ जाती है, वो चीज, ठीक है। On tenth of April the police police in Amritsar fired upon a peaceful procession, ठीक है। शांति से लोग क्या कर रहे थे, धरने पे बैठे थे एक तरह से। तो क्या है, लोग शांति से काम कर रहे थे, लेकिन 10 अप्रैल के दिन क्या होता है, वही रॉलेट सत्याग्रह चल रहा है, 6 अप्रैल से स्टार्ट कर दिया था। लेकिन और अभी आप डेट्स याद नहीं रखना है, कुछ बच्चे घबराते हैं सर डेट्स का क्या करेंगे, डेट्स याद रखना ही नहीं आपको, आराम से इजी गोइंग रखो, पहले कहानी समझो, कहानी समझ में आ गई तो फिर डेट्स अपने आप समझ में आने लगेगी सब, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि वो रॉलेट सत्याग्रह स्टार्ट हो गया है, सत्याग्रह में चीजें धीरे धीरे अनफोल्ड हो रही है, लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वैसे ही अमृतसर में भी एक पीसफुल प्रोसेशन था, उस पर लेकिन क्या होता है, एक पुलिस जो था, ठीक है, तो the police in Amritsar fired upon a peaceful procession provoking wide spread attacks on bank, post office and railway station. अब क्या होता है ना, जैसे हम तो बैठे हैं शांति से, किसी ने हमें आके क्या चिमटी फोड़ दी तो हम भी क्या है चिमटी फोड़ दी या फिर पीछे से ऐसे टपली बजा दी, तो फिर क्या होता है हम भी रिएक्ट करते हैं गुस्से में। तो वही चीज यहाँ पे हुई, ठीक है, वही चीज यहाँ पे हुई, और यही तो वो चाह रहे थे, कौन, ब्रिटिशर्स यही चाह रहे थे कि इनको प्रोवोक तो कर दे थोड़ा सा। तो जैसे ही क्या है, पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर गोली चलाते हैं, ठीक, पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर गोली चलती है तो लोग जो जनता भड़क जाती है, bank, post office, railway station, इन पे हमले होने लगते हैं। अब क्या है, अब यहाँ पे ताली बजा दी ब्रिटिशर्स ने, क्या ताली बजा दी, क्या देखो वायलेंस हो गया, वायलेंस हो गया। अब जब वायलेंस हो जाएगा तो वायलेंस को कंट्रोल करने के लिए तो एक्शन लेना पड़ेगा ना, लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन बनाना है, ठीक है। तो अब जब वायलेंस इरप्ट हो जाता है तो मार्शल लॉ इंपोज कर दिया जाता है और जनरल डायर जो था तो जनरल डायर को कमांड दे दी, ठीक है, जनरल डायर, जनरल डायर। अब ये जनरल डायर की भी कहानी समझना अच्छे से, ठीक है, जनरल डायर की भी कहानी समझना अच्छे से। अब क्या हुआ यहाँ पे, रॉलेट सत्याग्रह, रॉलेट सत्याग्रह से जिसे अगर आप देखेंगे तो रॉलेट सत्याग्रह से क्या हुआ,
लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन उस पीसफुल प्रोटेस्ट में जब क्या होता है, एक बार ओपन फायरिंग हो जाती है तो उसके चलते वो प्रोटेस्ट जो है वायलेंट, वायलेंट प्रोटेस्ट में टर्न आउट हो जाता है, और जब वायलेंट प्रोटेस्ट में टर्न आउट होता है तो उसके चलते क्या है, मार्शल लॉ इंपोज कर दिया जाता है, ठीक है। ये मार्शल लॉ क्या है, तो मार्शल लॉ एक तरह से कर्फ्यू लगा दिया गया है, सिंपल अभी समझो, जिसमें क्या है, जिसमें लोग अब एकत्रित नहीं हो पाएंगे, इकट्ठे नहीं हो पाएंगे, ठीक है, लोग पॉलिटिकल एक्टिविटीज कैरी आउट नहीं कर पाएंगे। क्यों? और गवर्नमेंट ने रीजन दे दिया क्या कि भैया वायलेंस हो गया है तो हमें वायलेंस कंट्रोल करना है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है, तो इसके लिए हमने मार्शल लॉ लगा दिया। जनरल डायर को कमांड दे दी कि तुम संभालो स्थिति अब यहाँ पे, कि अब लोग क्या किसी तरह का कोई पॉलिटिकल प्रोटेस्ट नहीं करें क्योंकि वायलेंस इरप्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, यहां पे फ्री हैंड मिल गया ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को कि अब वो कंट्रोल कर सकते हैं चीजों को, ठीक है। इतना हुआ। अब इतना होने के बाद क्या होता है देखो, तो आपने मार्शल लॉ लगा दिया है, मार्शल लॉ लगा दिया आपने, एक तरह से क्या करना है, जनरल डायर को कमांड दे दी है, ये स्थिति है। कहानी यहां तक ध्यान आ गई। अब आगे कहानी कैसे बढ़ती है, तो ये सारा सब कुछ देश में पॉलिटिकली चल रहा था, ब्रिटिशर्स ने इस तरह से जाल बिछा के रखा था, और जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है यहाँ पे। जलियांवाला बाग क्या है, तो जैसे, अ, अ, अमृतसर में जाते हैं आप तो एक पार्क था जलियांवाला बाग, आज भी है, ठीक है। आज उसको एक तरह से आप देखेंगे तो और व्यवस्थित करके रखा है ताकि लोग रिलेट कर पाए कि क्या स्थिति रही होगी उस समय पे, ठीक है। तो अब क्या होता है, जलियांवाला बाग इंसिडेंट एक क्या है, on thirteen of April the infamous, infamous क्यों लिखा है, क्योंकि बहुत कोई अच्छी चीज नहीं थी यहाँ पे, हमारे बहुत सारे लोगों की जानें गई थी, ठीक है। तो on thirteen of April the infamous Jallianwala Bagh incident took place. क्या हो रहा है, तो on that day a large crowd gathered in enclosed ground of Jallianwala Bagh. Jallianwala Bagh की स्थिति ऐसी थी कि एक ही गेट था, ठीक है, एक ही गेट था। अब उस एनक्लोज्ड पार्क में, जिसे अगर आप देखोगे एनक्लोज्ड ग्राउंड में क्या होता है, चारों तरफ से, तीन तरफ से दीवार से, एक तरफ से गेट था, तो सारे लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए थे। सारे लोग क्यों इकट्ठे हुए थे सर, ठीक है, घर पे कोई काम नहीं था, ठीक है, छुट्टी का समय था, और छुट्टी के समय के साथ साथ में क्या है, एक पर्व था बैसाखी का, ठीक। तो लोग क्यों आए थे यहाँ पे, लोग, लोगों का आने का कारण भी समझ लो। तो some were gathered to protest against the government's new repressive measure. कुछ लोग जो है तो कुछ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी आए थे, ऐसा नहीं था कि सभी, अ, घूमने आए थे वहां पे। बैसाखी का मेला जो लगता है ना, अ, बैसाखी फेयर समझते हैं आप, तो बैसाखी फेयर क्या होता है, जैसे जब फसल वसल कट जाती है तो पंजाब उस साइड क्या है, उस साइड जैसे अगर आप देखोगे तो सेलिब्रेशन होते हैं, मेले लगते हैं, ठीक है। तो बैसाखी फेयर में लोग आए हुए थे, और साथ ही साथ क्या कुछ लोग इसलिए भी आए थे कि Rowlatt Act जो पास किया गया था, रॉलेट सत्याग्रह चल रहा था, तो पब्लिक गैदरिंग, मतलब, अ, एक पब्लिक गैदरिंग में सारे लोग इकट्ठे होकर कम से कम उसको क्या कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, प्रोटेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा क्या है, ये पूरा सीन है। सीन समझ में आ रहा है, विजुअलाइज करो। अगर आप आंख बंद करके भी वीडियो देखोगे ना तो भी मुझे ठीक लगेगा, मतलब कि आप विजुअलाइज करो, आप तो बस कहानी इमेजिन करते चलो कि क्या चल रहा है। तो ब्रिटिशर्स ने उस तरह की स्थिति बना के रखी थी, Rowlatt Act पास किया था, महात्मा गांधी पीसफुली रॉलेट सत्याग्रह कर रहे थे, देश में ये स्थिति थी, और उसी बीच क्या होता, कहीं वायलेंस इरप्ट हो जाता, इस कारण से मार्शल लॉ लगा दिया गया था, ठीक है। ब्रिटिशर्स तो ये चाह ही रहे थे कि वायलेंस इरप्ट हो जाए ताकि हम क्या कर सकें, ताकि हम, आ, आ, आयरन हैंड से चीजों को डील कर सके। मतलब क्या है कि, आ,
हम थोड़े स्ट्रिक्ट होने का हमें मौका मिल जाए, हम बोलते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है। अब लोग सब इकट्ठे हो गए थे, लोग सारे इकट्ठे हो गए थे, लोग मतलब बैसाखी फेयर में आए थे, कुछ प्रोटेस्ट करने भी आए थे, ये सारी चीजें हो रही थी, ठीक है। अब लेकिन क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या थे, many villagers were unaware of the martial law that had been imposed, ठीक है। बहुत सारे विलेजर्स जो गांव से शहर में मेले में घूमने आए थे ना, वो तो बैसाखी के मेले में घूमने आए थे, उन्हें नहीं आइडिया था कि मार्शल लॉ क्या, उन्हें नहीं पता था कि हम इस तरह से लोग पब्लिक गैदरिंग नहीं कर सकते हैं, मार्शल लॉ इंपोज्ड एक तरह का कर्फ्यू इंपोज्ड है, गवर्नमेंट एक्शन ले सकती है, ठीक है। अब जैसे क्या है, कर्फ्यू लगा कोविड के टाइम में, लोगों को नहीं आइडिया था ना कि क्या है, लेकिन क्या हो रहा है, अब जो लोग रोड पे निकल जाते पुलिस डंडे चला देती थी। कारण, कारण ये था कि हमें कोविड को स्प्रेड होने से रोकना था। तो वही स्थिति कुछ, मतलब ऐसे एग्जाम्पल दोनों बहुत जमीन आसमान का फर्क है, मतलब लेकिन आपको एक रिलेट करवा रहा हूं। तो वही चीज यहां पे भी हुई क्या कि लोगों को जानकारी नहीं थी कि मार्शल लॉ क्या है, हम अगर ऐसे इकट्ठे होंगे एक जगह तो क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं उसके। लेकिन ठीक है, अब क्या है, सारे लोग कोई प्रोटेस्ट करने थोड़ी ना आया था, मान रहे कि कुछ लोग प्रोटेस्ट करने भी आए थे अगेंस्ट The Rowlatt Act, लेकिन कुछ लोग तो बेचारे घूमने आए थे, they were unaware of any such type of martial law being imposed, ठीक है। अब क्या होता है, ब्रिटिशर्स को तो ये मिल गया, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को ये एक मौका मिल गया कि देखो मार्शल लॉ इंपोज्ड है, फिर भी ये लॉ एंड ऑर्डर को बिगाड़ने के लिए लोग इकट्ठे हो रहे हैं, ठीक है। और इसका कंसिक्वेंस क्या होता है कि जनरल डायर उस एनक्लोज्ड ग्राउंड में अंदर आता है अपनी पुलिसमैन के साथ में, दरवाजा लगाता है, दरवाजा लगा के यहाँ पे क्या है, ओपन फायरिंग करता है। और इस ओपन फायरिंग के चलते जैसे आप देखोगे तो बहुत सारे लोगों की जान चले जाती है। Thirteenth of April infamous Jallianwala Bagh incident took place on that day, ठीक है। तो बहुत सारे बेगुनाह लोग थे जिन्हें क्या करना पड़ा, अपनी जान गंवाना पड़ी। मैं एक चीज आपको बताता हूं, मतलब एक इंसिडेंट है, इंसिडेंट ये है कि, अ, जलियांवाला बाग इंसिडेंट में मतलब एक चीज आपको ये देखने को मिलेगी, एक कुआं था वहां पे पार्क में, ठीक है। तो लोगों को ऐसा लगा कि यार गोलियां चल रही हैं, मर जाएंगे, गोली लग गई तो मजाक थोड़ी चल रहा है। तो लोग क्या कर रहे थे, उस कुएं में कूद रहे थे। लोगों ने सोचा कुएं में कूद जाते, थोड़ी बहुत देर अंदर ही रहेंगे, जब गोलियां चलना बंद हो जाएगी बाहर आ जाएंगे। अब एक आदमी ने सोचा, दिमाग सबके पास होता है, तो उस कुएं के अंदर लोग कूदते चले गए और जो लोग नीचे थे, जो पहले कूदे थे, तो उनके ऊपर इतने लोग कूद गए कि उनकी जानें ऐसे चली गई, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों की जानें गई, मतलब एक इंसिडेंट मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ, बहुत सारे लोगों की जानें गई। अब जलियांवाला बाग इंसिडेंट जब हुआ तो उसका आफ्टरमाथ क्या रहा, वही वाली बात है ना कि लोग जो है भड़क उठे। जिस तरह से पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर अमृतसर में 10 तारीख को गोली चली थी और लोगों ने वायलेंस का सहारा ले लिया था, तो यहां तो क्या है, यहां तो बहुत जा-, बहुत सारे लोगों के एक साथ जान चले गई, बहुत गलत हुआ ये, नो डाउट गलत हुआ था। तो अब इसके चलते क्या होते हैं, crowds took to the streets in many north Indian towns, ठीक है। तो situation was like this, General Dyer fired upon masses in Jallianwala Bagh, ठीक है, पीपल वर लाइक ये नहीं करना था तुम्हें, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि वायलेंस और बड़े स्केल पे इरप्ट हो गया। समझ में आई वाली बात? क्या हो रहा है कि जैसे ही जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है, लोग तो बैसाखी के मेले में गए थे, जनरल डायर ने गोलियां चलवा दी, ठीक है। तो Indian masses to General Dyer की ये नहीं करना था आपको, और उसके चलते क्या होता है, crowd took to the streets in many north Indian towns, there were strikes, clashes with police and attacks on the government building, government building वगैरह पे अटैक कर दिया, बहुत ज्यादा वायलेंस इरप्ट हो गया।
अब देखो यहाँ पे क्या है, who is the most powerful, state is the most powerful, मतलब गवर्नमेंट से ज्यादा पावरफुल कौन होगा। तो गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे क्या देखा, गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्स रहा, मतलब ऐसा थोड़ी ना कि लोग जो है पुलिस के साथ में झड़प हो रही है तो पुलिस भी शांत बैठेगी, गवर्नमेंट का भी रिस्पॉन्स ये था, गवर्नमेंट ने भी बोला था ये नहीं करना चाहिए था। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्या किया, the government responded with the, uh, responded with the brutal repression seeking to humiliate and terrorise people, ठीक है। तो जो भी प्रोटेस्टर्स थे they were forced to rub their nose, उन लोगों से उनको मजबूर कर दिया कि अच्छा ज्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हो तुम, तो इस तरह से, क्योंकि वही बता रहा हूं गवर्नमेंट के पास में फोर्स है, पावर है, तो ब्रूटल रिप्रेशन देखने को मिला कि जितने भी प्रोटेस्टर्स थे अब वो पीसफुल तो रहने गए थे, वो वायलेंट थे तो गवर्नमेंट भी वायलेंट थी और मारा पिटाई चल रही थी, खूनम खान हो गया था सब कुछ, ठीक है। जो स्ट्रीट्स ऑफ अमृतसर जो थी तो वो पूरी क्या कर रही थी, एक तरह से जल रही थी, ठीक है। और इतना वायलेंस देखने पे, seeing violence spread, Mahatma Gandhi called off the movement. तो महात्मा गांधी ने रॉलेट सत्याग्रह को कॉल ऑफ कर लिया। उन्होंने बोल दिया कि people are required to be trained, ठीक है। अभी लोग क्या है बहुत जल्दी आतुर हो जाते हैं और इसके चलते उन्होंने बोल दिया कि we are calling off the Rowlatt Satyagraha, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ तो लोगों के अंदर घाव तो था, ठीक है, घाव तो था, लोग चाह रहे थे कि ये जलियांवाला बाग इंसिडेंट है जो गलत हुआ है, ठीक है, बिल्कुल गलत हुआ है, और उसी के चलते लोग अब कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। गवर्नमेंट के अगेंस्ट में आप जाओगे, गवर्नमेंट आपसे ज्यादा पावरफुल है, ये स्थिति हो गई थी, ठीक है, ये स्थिति हो गई थी। आंख बंद करो जरा एक बार, विजुअलाइज कर लो सारी चीजें। तो ये रॉलेट सत्याग्रह वगैरह जो भी था, रॉलेट सत्याग्रह का फेलियर कह लो आप, जलियांवाला बाग इंसिडेंट कह लो, रॉलेट लॉ एक्ट कह लो, ये सारी चीजें समझ आ गई आपको। अब क्या होता है देखो, अब मतलब ऐसा तो नहीं है कि बस हम हार मान के बैठ गए ब्रिटिशर्स के सामने, हम ये सोच रहे थे कि किस तरह से मूवमेंट को और बड़ा बनाया जाए, लेकिन वायलेंस इरप्ट होने के कारण चीजें फेल हो गई और मूवमेंट को कॉल ऑफ करना पड़ा था। अब क्या है, क्योंकि रॉलेट सत्याग्रह जो था वो लिमिटेड था, mostly to cities and towns, cities और टाउन्स तक ही लिमिटेड था, ठीक है। And Mahatma Gandhi now felt the need to launch a more broad based movement in India. और महात्मा गांधी ये सोच रहे थे कि अब क्या है, अब हमें एक बड़ा मूवमेंट और लॉन्च करना पड़ेगा। जैसे आप देखेंगे अमृतसर, दिल्ली यहीं तक सीमित था ना, गांव के लोगों तो, को तो जानकारी नहीं थी बेचारे, इसीलिए तो वो बैसाखी के फेस्टिवल में चले गए और फंस गए एक तरह से, ठीक है। तो महात्मा गांधी ये चाह रहे थे कि मूवमेंट को एक ऐसा मूवमेंट लॉन्च किया जाए कि जो मूवमेंट ब्रिटिशर्स की जड़ें हिला दे, ठीक है, ब्रिटिश एम्पायर की जड़ें हिला दे, और साथ ही साथ क्या है, एक ब्रॉड बेस्ड हो जिसमें गांव शहर हर वर्ग का इंसान जोड़, जोड़ा जा सके, ठीक है। तो ऐसा मूवमेंट कहां से लाओगे आप, ठीक है, कैसे लाओगे? और मतलब no such movement could be organised without bringing Hindu and Muslim closer together, ठीक है। सवाल ये था कि अगर आप ऐसा एक मूवमेंट लॉन्च करना चाह रहे हो तो गांव का शहर का हर इंसान हो उसमें, हिंदू और मुस्लिम साथ में हो, हिंदू मुस्लिम डिवाइडेड रहेंगे तो कोई भी मूवमेंट जो है एक बड़ा मूवमेंट नहीं बन पाएगा। अब हिंदू मुस्लिम को जोड़ना है क्या, फेविकोल का डब्बा डाल दें क्या सर एक बीच में? नहीं, हिंदू मूवमेंट, हिंदू मुस्लिम को आप कैसे जोड़ोगे, ठीक है। और ये मतलब एक ऐसा भी पॉइंट था कि महात्मा गांधी के साथ में बहुत सारे लोगों ने एग्री किया, क्या कि जो इंडियन नेशनल मूवमेंट था, इंडियन नेशनल मूवमेंट में आ, का मतलब रिस्पॉन्स ऐसा था कि अगर इंडियन नेशनल मूवमेंट को अगर आपको क्या बनाना है और सशक्त बनाना है ना, तो ये बहुत अच्छी बात है कि हिंदू और मुस्लिम को जोड़ा जाए, ठीक है। इंडियन मासेस भी खुश हो गई कि हाँ ऐसा किया जाना चाहिए, ठीक। तो अब ये करोगे कैसे लेकिन आप, तो वहां पे खिलाफत इशू ने मदद करी हिंदू और मुस्लिम को जोड़ने में और एक बड़ा नेशन वाइड मूवमेंट लॉन्च करने में, ठीक है। तो खिलाफत इशू क्या था वो मैं समझाता हूं, ठीक। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि यहां तक कहानी आपको समझ में आ गई है।
Rowlatt Act पास किया, ठीक है, रॉलेट सत्याग्रह उसके अगेंस्ट में आया। रॉलेट सत्याग्रह को प्रोटेस्ट करते समय ही इनफेमस जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ। जलियांवाला बाग इंसिडेंट के चलते जो वायलेंस हुआ तो उसके चलते क्या है, मूवमेंट को कॉल ऑफ करना पड़ा। लेकिन नीड जो थी कि एक बड़ा ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट हो, वो नीड खत्म नहीं हुई थी। और उस बड़े ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट में क्या है महात्मा गांधी के अकॉर्डिंग कि हिंदू मुस्लिम का साथ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो वो हिंदू मुस्लिम को साथ कैसे ला पाओगे आप? खिलाफत इशू की मदद से। खिलाफत इशू क्या है अब ये मैं समझाता हूं आपको, ठीक है। तो जैसे खिलाफत इशू में क्या लिखा है, the first world war had ended with the defeat of Ottoman Empire and the rumours that and there were rumours that a harsh peace treaty was going to be imposed on the Ottoman Empire and the spiritual head of Islamic world, the Khalifa, ठीक है। और यही खिलाफत इशू था, ठीक है। अभी आपके दिमाग कुछ ऐसा हो रहा है कि सर क्या बोल दिया आपने, ठीक है, कुछ समझ नहीं आया, मतलब कहानी कहाँ चल रही थी हमारी इंडिया में, Rowlatt Act सत्याग्रह, वहां तक तो हमें अच्छे समझ में आ गई, ये क्या हो गया अचानक से। तो ये समझाता हूं मैं आपको, देखो कनेक्ट करना है अच्छे से, बड़ी अच्छी कहानी है कनेक्ट करना। देश में जो चल रहा है वो तो आपको समझ में आ ही गया है, ठीक है। अब हिंदू मुस्लिम को जोड़ना है, एक साथ लाना है, हिंदू मुस्लिम को जोड़ना है तो आपको कुछ एक ऐसा इशू चाहिए रहेगा जिसपे जो मतलब क्या कह सकते हैं कि मुस्लिम्स के बहुत करीब हो, ठीक है, ताकि वो हिंदूज के साथ मिलकर क्या कर सके, एक बड़ा मूवमेंट जो है कंट्री में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में लॉन्च कर सके। तो वहां पे एक खिलाफत इशू एक अच्छा मतलब क्या मिलता है, एक ग्राउंड मिलता है जहां पे चीजों को कैपिटलाइज किया जा सकता था। वो मैं समझाता हूं आपको क्या है। तो यहाँ पे दो तीन शब्द लिखे हैं, जैसे क्या first world war, Ottoman Empire, ठीक है, हार्श पीस ट्रीटी, ऑटो, और उसके बाद में खलीफा। तो क्या हो रहा है ना कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो चल रहा था 14 से 18 तक, 18 में वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। हारने वाली टीम कौन सी थी, थोड़ा सा वर्ल्ड हिस्ट्री कनेक्ट करो, नाइन्थ में पढ़ के आओ, मुंह मत बनाओ, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, जैसे अगर आप देखोगे तो जो वर्ल्ड वॉर में दो टीम्स थी ना, कौन कौन सी, एक अलाइड पावर्स थी, एक सेंट्रल पावर थी। तो अलाइड पावर में ब्रिटेन वाली टीम थी, ठीक है, जिसमें ब्रिटेन था, वो जीतते हैं, ठीक। और जो सेंट्रल पावर थी जिसमें जर्मनी था, तो जर्मनी के साथ में कौन था पता है, उस समय पे टर्की था, और टर्की मतलब ऑटोमन एम्पायर, ठीक है, ऑटोमन एम्पायर था। अब वो ऑटोमन एम्पायर हार जाता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। अब जो टीम हारी थी ना, उनके ऊपर क्या होगा, उनके ऊपर हार्श ट्रीटीज इंपोज की जाएगी। जैसे ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स ध्यान आया, ठीक है, जो जो हारे थे, जैसे जो जो हारे थे, जर्मनी हारा था ना, तो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स इंपोज किया गया था उसके ऊपर। इसी तरह से क्या है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब खत्म हुआ, समझना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब खत्म हुआ तो जो ऑटोमन टर्की था वो हार गया, ठीक है, वो हार गया। और वहां पे रूमर्स फैल रही थी क्या कि एक हार्श पीस ट्रीटी इंपोज की जाएगी, किसके ऊपर, हार्श पीस ट्रीटी इंपोज की जाएगी ऑटोमन एम्पायर के ऊपर, ऑटोमन एम्पायर जो हारा था, ठीक है। अब यहां पे आपको एक चीज ध्यान रखना है कि ऑटोमन एम्पायर के जो रूलर थे, ठीक है, तो ऑटोमन एम्पायर का जो रूलर था वो, अ, रूलर था वो वर्ल्ड का, वर्ल्ड का इस, मतलब वर्ल्ड, इस्लामिक वर्ल्ड का स्पिरिचुअल हेड भी कहलाते थे, ठीक है। खलीफा जो है, तो खलीफा कौन है, ऑटोमन एम्पायर के रूलर है, वो अलग चीज है। ऑटोमन एम्पायर के रूलर होने के साथ साथ में Muslim masses all over the world जो थी वो उन्हें अपना स्पिरिचुअल लीडर मानती थी, ठीक है। तो अब ब्रिटेन जो हार्श ट्रीटी इंपोज करेगा हारे हुए देशों के ऊपर, तो ब्रिटेन किस तरह से इंपोज कर रहा है, यार इन्हें हमें, हमने इन्हें हराया है तो हम इनसे कुछ संधि करवा लेंगे, ठीक है। लेकिन, लेकिन लोगों के लिए तो वो क्या था, लोगों के लिए वो एक पीस ट्रीटी टाइप से कुछ नहीं था। लोगों के लिए तो ये था ना कि उनके जो स्पिरिचुअल हेड है कौन, specifically Muslim masses all over the world जो थी, तो मुस्लिम मासेस जो ऑल ओवर द वर्ल्ड थी, ठीक है, उनके तो सेंटिमेंट्स जुड़े हुए थे किसके साथ में, खलीफा के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ऑटोमन एम्परर जो थे, खलीफा जो थे, जब उनके ऊपर हार्श पीस ट्रीटी साइन करेगा ब्रिटेन, तो ब्रिटेन तो क्या है, जितनी भी मुस्लिम मासेस है वो सभी ब्रिटेन को फूटी नजर से भी पसंद नहीं करेंगे, ठीक है। उन्हें ऐसा लगेगा कि ब्रिटेन तो गलत कर रहा है हमारे स्पिरिचुअल लीडर के साथ में, ठीक है। तो अब कनेक्ट कर पा रहे हो कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी कैसे आप यहाँ पे फोर्स करोगे, क्योंकि जितने भी मुस्लिम मासेस हैं, ठीक है, all over the world, India की बात नहीं कर रहा हूं, they were not happy with the British Empire. Why? Because British Empire was going to impose a harsh peace treaty on their spiritual head, ठीक है, ऑन their spiritual leader. तो इसके चलते क्या है, मुस्लिम मासेस जितनी भी थी all over the world including India, they were, they were not happy with the British Empire. अब महात्मा गांधी ने क्या सोचा, वही वाली बात की, यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदू मुस्लिम यूनाइटेड रहेंगे तभी हम क्या कर पाएँगे, एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट जो है कंट्री में लॉन्च कर पाएँगे। तो यहाँ पे महात्मा गांधी क्या करते हैं, यहाँ पे महात्मा गांधी एक अच्छा मौका देखते हैं, ठीक है। तो अब मुस्लिम मासेस भी जो थी, तो young generation, young generation of Muslim leaders like Mohammad Ali, Shaukat Ali, नाम ध्यान रखना, मुस्लिम ब्रदर्स, ठीक है, तो अली ब्रदर्स। तो यहाँ पे क्या है, Mohammad Ali, Shaukat Ali began discussing with Mahatma Gandhi about the possibility of united mass action on the issue, ठीक है। तो खिलाफत इशू को जोड़ के आप दूसरे जो जैसे जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ है, इन सारे इश्यूज को जोड़कर, हिंदू मुस्लिम को जोड़कर, ठीक है, बिना फेविकोल के आप क्या कर सकते हो, एक बहुत बड़ा ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट लॉन्च कर सकते हो। समझ में कहानी, यहाँ पे ध्यान रखना कि खिलाफत इशू में कौन थे, अली ब्रदर्स, मोहम्मद अली, शौकत अली, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। What was the Khilafat issue, ये ध्यान आ गया, ठीक है। आ, फिर उसके बाद में एक क्वेश्चन क्या बन सकता है, जलियांवाला बाग इंसिडेंट पे क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर हो रहा है? तो जब आपको कहानी समझ में आ गई तो क्वेश्चन कहीं से भी पूछ लो, क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। Gandhi ji saw this as an opportunity to bring Muslim under the umbrella of unified national movement, ठीक है, सारे मुस्लिम्स को ला सकते हो आप। मतलब आप इंडियन नेशनल कांग्रेस अगर ये बोले कि we are opposing, we are, we are मतलब कह सकते हैं जो we are opposing the stand of British government imposing the harsh treaty on Khalifa, ठीक है, जब इंडियन नेशनल ये कांग्रेस ये बोलेगी तो क्यों नहीं लोग जुड़ेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ, क्यों मुस्लिम्स नहीं आएँगे, ठीक है, क्यों सिख नहीं आएँगे जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद में, क्यों पंजाब के लोग नहीं आएँगे, क्यों दूसरे और भी जो अलग-अलग रिलीजन है वो एक साथ एक अम्ब्रेला के नीचे नहीं आएँगे। तो ये बढ़िया मौका देखा, ठीक है, मौका देखा, चौका मारा, ठीक है। महात्मा गांधी ने यहाँ पे क्या किया, एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी को देखी, ठीक है। Therefore Calcutta session of Congress, ठीक है, इन सितंबर 1920, ध्यान रखना भैया, ये जो कांग्रेस सेशन है ये मैप पे भी आएँगे, उसमें कंफ्यूजन भी रहता है, इसीलिए अभी पहले डिस्क्लेमर दे दे रहा हूँ। क्या है, कोलकाता सेशन की बात की जा रही है, कहाँ पे बात की जा रही है, सितंबर 1920 की बात की जा रही है, सितंबर का सेशन है कांग्रेस का। कांग्रेस के अलग-अलग अधिवेशन होते थे, अलग-अलग सेशन होते थे, तो इन सेशन में कोई भी मुद्दा रहता था तो उसे डिस्कस किया जाता था। तो 1920 का जो सितंबर सेशन था ना, महात्मा गांधी ने दूसरे लीडर्स को यहां पे कन्विंस कर लिया। He convinced other leaders of the need to start a non cooperation movement in support of Khilafat as well as for Swaraj. ठीक है, अब ध्यान दो, तो महात्मा गांधी ने क्या बोला कि अब हमें एक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च करना चाहिए, किस लिए? In support of Khilafat issue, ठीक है, और हमें स्वराज भी तो चाहिए, हमें भी तो आजादी चाहिए, ठीक है। तो खिलाफत इशू के चलते हम सारी मुस्लिम मासेस को ले आएंगे, जलियांवाला बाग इंसिडेंट के घाव अभी हरे हैं, ठीक है। तो ये सारे जो आ, कह सकते हैं सारे जो इविल्स थे, उन सारे इविल्स के अगेंस्ट में, सारे रॉन्ग्स के अगेंस्ट में हम क्या कर सकते हैं, एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे अब एक ग्राउंड बन गया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए, non cooperation movement which will be incorporating all Khilafat issue, Jallianwala Bagh issue, ठीक है, इन सारे इश्यूज को इनकॉर्पोरेट करते हुए एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट स्टार्ट किया जा सकता है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है। क्या है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, समझेंगे अच्छे से। एक बार यहां से कनेक्ट कर लो, देखो जो मैंने आपसे कहा था, ठीक है, कि ये आपको एकदम क्लैरिटी दे देगा, किधर गया, ठीक है, आया समझ में? Rowlatt Act, रॉलेट सत्याग्रह, रॉलेट सत्याग्रह का फेलियर कहीं ना कहीं जलियांवाला बाग इंसिडेंट देख सकते हैं, फिर जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद कॉल ऑफ करना पड़ा, पैरेलल में खिलाफत मूवमेंट था, इन सारी चीजों को जोड़ के एक अच्छा ग्राउंड बन रहा था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए। समझ में आया ये चीज क्या है? ठीक है, एक अच्छा ग्राउंड बन रहा था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए। अब आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस के वो बता देता हूं मैं, जैसे मतलब जो कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं कि जो रॉलेट सत्याग्रह था ना, तो रॉलेट सत्याग्रह आप क्या कह सकते हैं कि पहला अपने आप में सत्याग्रह का एक्सपेरिमेंट था ब्रॉड लेवल पे। जैसे रीजनल इश्यूज तो हो गए थे चंपारण, खेदा, अहमदाबाद वगैरह, ठीक है, लेकिन रॉलेट सत्याग्रह पहला मूवमेंट था, लेकिन वो आ, कह सकते हैं कि वायलेंस के कारण क्या करा, उसे कॉल ऑफ करना पड़ा, ठीक है। फिर क्या है, आ, लोग उस चीज से नाखुश थे, साथ ही साथ खिलाफत इशू था, तो इन सारे इश्यूज को जोड़ के एक बड़ा जो अगला मूवमेंट जो कह सकते हैं, फिर जो इंडियन नेशनल मूवमेंट में, जो Indian national movement under Gandhi की अगर हम बात करें तो महात्मा गांधी के टाइम पीरियड में इंडियन नेशनल मूवमेंट में जो एक जो कह सकते हैं कि सबसे बड़ा पहला मूवमेंट जो रहा, ठीक है, और पैन इंडिया की बात कर रहे हैं, तो वो कौन सा था? वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की जरूरत क्यों पड़ी, ठीक है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, वाई नॉन कॉपरेशन करके। मैं उम्मीद करता हूं आपको चीजें यहां तक एकदम समझ में आ गई, क्रिस्टल क्लियर हो गई है। तो अभी क्या करते हैं, हम अभी इस लेक्चर को पूर्ण विराम देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम वाई नॉन कॉपरेशन पढ़ेंगे, समझेंगे, वो मजेदार होने वाला है। तब तक अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.